राजधानी Jaipur में एसीबी की बड़ी कार्रवाई। जीपीएफ विभाग का बाबू रघुवीर सिंह यहां पर घूस लेते हुए गिरफ्तार किया गया। पच्चीस सौ रुपए की घूस लेते हुए एसीबी ने उसे गिरफ्तार किया। परिवादी से जीपीएफ में बिल बनाने के एवज में उसने ये घूस मांगी थी। सांगानेर में नगर निगम के ऑफिस के पास में ये पूरी कार्रवाई की गई। इंस्पेक्टर नरेंद्र सिंह ने इस कार्रवाई को अंजाम दिया। इसी के साथ में एडिशनल एस पी पृथ्वीराज मीणा के निर्देशन में ये पूरी कार्रवाई हुई। राजधानी Jaipur से आपको खबर बता रहे हैं, एसीबी टीम की बड़ी कार्रवाई यहां पर ही। सीपीएफ विभाग का जो बाबू था वो यहां पर घूस लेते हुए पच्चीस सौ रुपए की घूस लेते हुए रंगे हाथों से गिरफ्तार किया गया। जीपीएफ विभाग का बाबू रघु सिंह घूस लेते हुए गिरफ्तार किया गया। और इसी खबर पर अधिक अपडेट के लिए वन संवाददाता यादवेंद्र शर्मा फोन लाइन पर फिलहाल जुड़ चुके हैं। यादवेंद्र, किस प्रकार से इस पूरी प्रक्रिया को, इस कार्रवाई को अंजाम दिया गया?
हाँ देखिए जयती, एक रिटायर्ड कर्मचारी है जिसका जीपीएफ का बिल करीब पौने दस लाख रुपए के करीब समथिंग बन रहा था और इसके अलावा उसका ब्याज था जो जीपीएफ डिपार्टमेंट से उसको मिलना था।
जी
इसके लिए जो जीपी जीपीएफ डिपार्टमेंट के अंदर जो परिवादी है उसने अपनी एप्लीकेशन लगाई थी और वो काफी समय से चक्कर काट रहा था, मगर जो वहां के जो कर्मचारी थे उस फाइल को आगे नहीं बढ़ा रहे थे। इसके चलते जो जीपीएफ डिपार्टमेंट के कर्मचारी है जो कि बाबू की पोस्ट पर यहाँ पर तैनात हैं, उन्होंने जो रिटायर्ड जो परिवादी है उससे करीब ढाई हजार रुपए की रिश्वत की यहाँ पर डिमांड की थी। इससे पहले भी जो आरोपी रघुवीर सिंह है जिसने जो परिवादी है उससे पांच सौ रुपए रिश्वत के रूप में ले लिए थे, मगर इसके बावजूद उसने उस फाइल को आगे नहीं बढ़ाया। इसकी शिकायत जो परिवादी है उसने एसीबी के अंदर की। एसीबी ने जब इस पूरे मामले का सत्यापन कराया जो कि पूरा सही पाया गया।
जी
योजना के तहत आज एसीबी ने बाबू को बाबू के पास आज जो परिवादी है उसको पच्चीस सौ रुपए की तय की गई जो डिमांड थी उसको लेकर के बाबू के पास भेजा। तो योजनाबद्ध तरीके से जैसे ही बाबू है वो परिवादी से पच्चीस सौ रुपए की रिश्वत ले रहा था, ठीक वैसे ही एसीबी ने बाबू रघुवीर सिंह को घेराबंदी करते हुए रंगे हाथों रिश्वत लेते हुए ढाई हजार रुपए की रिश्वत लेते हुए दबोच लिया है। ये पूरी कार्रवाई है सांगानेर स्थित नगर निगम का जो कार्यालय पड़ता है उसके पास जीपीएफ का जो विभाग है यहाँ पर इस पूरी कार्रवाई को अंजाम दिया गया है। इसके बाद एसीबी की टीम पास में जो पीएचईडी का ऑफिस है वहां पर इस आरोपी बाबू है उसको लेकर के आई है और पूरी इस कार्रवाई को अंजाम दिया जा रहा है। तस्वीरें भी आप देख रहे हैं कि लगातार जो कार्रवाई चल रही है और कार्रवाई के दौरान ये सारी पूछताछ की जा रही है कि किस तरह ये जो बाबू है वो लगातार इसे अपनी जो घृणित घटना है उसको अंजाम दे रहा था।
जी
इसके अलावा बाबू के साथ साथ कौन ऐसे लोग हैं जो इस पूरे घटनाक्रम में उनकी मिलीभगत रही है कि पच्चीस सौ रुपए की जो रकम रिश्वत मांगी गई थी, इसके अलावा कौन ऐसे अफसर जीपीएफ विभाग में जो इस रिश्वत के कांड में जुड़े हुए हैं, इन सब चीजों को लेकर के जो एसीबी की टीम है वो पूछताछ कर रही है। बिल्कुल जयती।
जी जी तमाम जानकारी के लिए बहुत शुक्रिया यादवेंद्र।